इरिगेशन में पीछे रहने वाला महाराष्ट्र माइक्रो इरिगेशन में टॉप फाइव में आता था। पर ड्रॉप मोर क्रॉप स्कीम के आधार पर ध्यान में रखते हुए महाराष्ट्र में जलयुक्त शिवार इस सफल योजना को लागू किया गया और इसके अंतर्गत छह लाख से ज्यादा प्रोजेक्ट्स बाईस हजार गांवों में पूरे किए गए। दुर्भाग्यपूर्ण महोदया, ठाकरे सरकार ने इस योजना के को स्थगिति देने का काम किया है। हमारे महाराष्ट्र में एक चलन चला है, जो भी केंद्र से योजना आएगी उसे पहले स्थगिति देना है, विरोधी पार्टी से आएंगे तो उस, उनके कामों को स्थगिति देना है। तो हमारे महाराष्ट्र के गवर्नमेंट में ठाकरे सरकार की गवर्नमेंट को स्थगिति सरकार करके नाम हमने दिया हुआ है। उसका उदाहरण मैं आपको देती हूँ। पिछली सरकार जब जिसके मुख्यमंत्री आदरणीय देवेंद्र फडणवीस साहब थे, जब उन्होंने जो जो योजना लाई, अगर आप उनके नाम पढ़ेंगे देखेंगे तो लोगों को भी हैरानी होगी कि इतने बड़े प्रोजेक्ट को स्थगिति कोई सरकार कैसे दे सकती है। उसमें मुंबई मेट्रो के बारे में आप बात कर सकते हैं, आरे cart shed, bullet train, ग्राम सड़क योजना, Marathwada water grid, CM fellowship, Mumbai Pune hyperloop, नगर विकास और ग्रामीण विकास की कई सारी लोक कल्याणकारी योजनाओं को स्थगिति दी है। जब दिवाली के दिन पूरा देश दिए से रोशन हो रहा था, तब महाराष्ट्र के किसान, किसान के घर में बेमौसम बारिश से हुए नुकसान की वजह से अंधेरा था। जब मैंने विधायक रवि राणा जी ने किसानों के मुआवजे देने के लिए आवाज उठाई, तब तानाशाही सरकार ठाकरे सरकार ने सैकड़ों किसानों के साथ विधायक राणा जी को तीन दिन तक अरेस्ट करके जेल में रखा। जब हम इस किसानों के साथ महाराष्ट्र के गवर्नमेंट मुख्यमंत्री के पास जाकर निवेदन देने की विनंती कर रहे थे, तो तानाशाही सरकार ठाकरे सरकार ने हमें हमारे ट्रेन में और सैकड़े किसानों के साथ डिटेन करके हमें मुंबई पहुंचने नहीं दिया। और एक सबसे कमाल की बात लगती है, लोकसभा में किसान बिल को समर्थन करते हैं, राज्यसभा में वॉकआउट करते हैं। जब महाराष्ट्र में मुंबई आके महाराष्ट्र के किसान विरोध दिखाते हैं तो महाराष्ट्र के ठाकरे सरकार मुख्यमंत्री उन्हें जाके मिलते नहीं है, पर इनके फ्लोर लीडर जाके यहाँ के किसानों को गले लगाते हैं। तो मुझे लगता है ये दोगली सरकार, सिर्फ आखिरी के दो ही मिनट है मैडम, सिर्फ आखिरी के दो ही मिनट है। ये ठाकरे सरकार की राजनीति जो तरीके से दोगली चल रही है, ना यहाँ का समझ आ रहा है ना वहां का समझ आ रहा है, सिर्फ स्थगिति सरकार है। और उसके साथ साथ आज तो एक नया आ, कुछ प्रॉब्लम हमारे महाराष्ट्र में हुई है। आदरणीय सचिन तेंदुलकर जी, जिनको सभी युवक आइडल मानते हैं, और आदरणीय लता मंगेशकर जी जिनके स्वर में सरस्वती विराजमान है, ऐसे दोनों महान हस्तियों को आज उनके ऊपर चौकसी लगा के एफआईआर दाखिल करेंगे। अगर इन्होंने वो किस बात में जो बाहर के देश के विदेश के लोग हमारे देश में होने वाले फार्मर्स प्रोटेस्ट के लिए हित में वो ट्वीट करते हैं, इसलिए इन्होंने विरोध दिखाया करके इनके ऊपर इंक्वायरी होनी चाहिए और इनके ऊपर केस गुना दाखिल होना चाहिए। ये महाराष्ट्र की सरकार कर रही है जिन्हें भारत रत्न और ये रत्नों से हमने सचिन तेंदुलकर जी को पद्म भूषण दिया गया, लता मंगेशकर जी को भारत रत्न दिया गया है। सबसे श्रेष्ठ जो बोल सकते हैं, सबसे बड़ा अवार्ड अगर देश में किसी को दिया गया है तो मुझे लगता है लता मंगेशकर जी के ऊपर इंक्वायरी बिठाने की सोच कैसे, और, और उसके पीछे बोलना क्या जा रहा है कि भाजपा ने इनके ऊपर दबाव लाया करके इन्होंने ट्वीट किया है।
Please conclude. Please conclude.
कोरोना के साथ साथ राज्य सरकार की लापरवाही और फेलियर के कारण के कारण लोगों को बहुत नुकसान झेलना पड़ा है। पीएम केयर फंड के महाराष्ट्र में केंद्र सरकार ने सबसे ज्यादा PPE kit, ventilators, ambulance, sanitiser, beds, mask और 42 कोविड कोरोना टेस्टिंग लैब और कई सारी सुविधाएँ दी हैं, लेकिन हमारी राज्य सरकार ने पीएम केयर फंड का सबसे ज्यादा विरोध किया। राज्य के मुख्यमंत्री सहित सहायता निधि बंद कर दी। पब्लिक हेल्थ के विषय राज्य के अंदर होते हैं, अंतर्गत होते हैं, राज्य सरकार से ज्यादा केंद्र ने इसकी जवाबदारी ली और हमारे मुख्यमंत्री ने इस काल में मैं माझा कुटुंब माझी जवाबदारी हे नारा देते हुए वो पूरे समय बोलते रहे कि माझी कुटुंब माझी जवाबदारी, पर उन्होंने हमारी महाराष्ट्र हमारी जवाबदारी पूरे कोरोना पीरियड में एक भी टक्के नहीं ली। महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा जीवित हानि होने के साथ-साथ महाराष्ट्र सरकार ने अपनी नाकामी छुपाने के लिए डेथ रेट भी छुपाए हैं हमारे महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र की हेल्थ की परिस्थिति आज इतनी खराब है, इसी का उदाहरण कुछ दिन पहले भी हमारे सभी के सामने आया है। यवतमाल जिले में 12 बच्चों को पोलियो डोज की जगह पे सैनिटाइजर डोज दिया गया और उसके कुछ दिन पहले हमारे भंडारा जिले में अस्पताल में आग लगने से आईसीयू में जहाँ अपनी माताएँ अपने बच्चों को पैदा होने के बाद इमीडिएट वन डे के दो दिन के बच्चों को वहाँ पर रख के आईसीयू में ठीक करने लेके गए थे, वहाँ की अस्पताल की लापरवाही की वजह से 10 बच्चों की जीव के साथ खेलने का काम ये मुख्यमंत्री हमारे महाराष्ट्र करते हैं और उस पर कोई बयान नहीं करते, उसकी सुविधा पे कोई बात नहीं करते। ऐसी परिस्थिति हमारे महाराष्ट्र में है।